लोकसभा चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी की मुश्किलें बढ़ती जा रही है। पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal ED से ऐसे डरे हुए हैं कि कोर्ट में जाकर कह रहे हैं कि ED से कहिए कि मुझे गिरफ्तार ना करे, मुझे ED से सुरक्षा दीजिए। लेकिन ED भी एक्शन में है। ED एक के बाद एक समन जारी कर Kejriwal को बुला रही है, लेकिन Kejriwal ED से बचने के लिए कोर्ट के चक्कर लगा रहे हैं। लेकिन अब जो खबर आई है उससे साफ हो गया है कि ED की कार्रवाई से Kejriwal कितने डरे हुए हैं। अब Kejriwal ED के सामने जाने के लिए भी तैयार हो गए हैं। वहीं अब Arvind Kejriwal ने एक बार फिर दिल्ली हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। शराब घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग केस में गिरफ्तारी की आशंका के बीच Kejriwal ने कोर्ट से संरक्षण की मांग की है। Kejriwal ने याचिका दायर कर अपने खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं किए जाने की मांग की है। Arvind Kejriwal ने हाईकोर्ट में अपील करते हुए कहा है कि अगर ED उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करती है और उनकी गिरफ्तारी नहीं करती है, तभी वो ED के समक्ष पूछताछ में शामिल होने के लिए तैयार हैं। इसके अलावा अब CBI को भी एक्शन में देख आपके नेता झल्ला गए हैं। इस खबर में आगे आपको बताएंगे सब कुछ डिटेल में, तो बने रहिए वीडियो में अंत तक और देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
दोस्तों, आम आदमी पार्टी के मुखिया Arvind Kejriwal की मुसीबत अब और बढ़ने वाली है। जैसे जैसे शराब घोटाले की परतें खुलती जा रही हैं, वैसे वैसे भ्रष्टाचार करने वालों के नए नाम इसमें शामिल हो रहे हैं। दर्शकों, Kejriwal कहते थे कि जी हम कट्टर ईमानदार लोग हैं, हम देश की सत्ता से भ्रष्टाचार को खत्म करने आए हैं, लेकिन एक एक कर आपके नेता सलाखों के पीछे जा रहे हैं। और अब जो खबर आ रही है उसके मुताबिक अभी कई बड़े लोग जेल जाने वाले हैं। CBI के हाथ वो सबूत लग गया है जो Kejriwal ने सोचा नहीं होगा, जिसके बाद अब ED के बाद CBI ने भी कार्रवाई तेज कर दी है, जिसके बाद अब CBI को भी एक्शन में देख आम आदमी पार्टी के नेताओं के पसीने छूटने लगे हैं। जो CBI ने खुलासा किया है उसे सुनकर Kejriwal साहब के कान जरूर खड़े हो गए होंगे। दरअसल CBI ने आने वाले दिनों में कई हाई प्रोफाइल गिरफ्तारी करने की बात कही है। इस वजह से आम आदमी पार्टी लगातार आशंका जता रही है कि लोकसभा चुनाव की वजह से उनकी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और सीएम Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी की साजिश रची जा रही है। दरअसल शराब घोटाले के आरोपी आप नेता Manish Sisodia की याचिका पर सुनवाई के दौरान CBI ने Manish Sisodia की जमानत याचिका का विरोध किया। इस दौरान CBI ने सिसोदिया की जमानत याचिका का विरोध करते हुए कहा कि अभी कुछ और हाई प्रोफाइल लोग गिरफ्तार हो सकते हैं। अब CBI के इसी बयान के बाद आप में खलबली मच गई है। अब आपके नेताओं को डर सताने लगा है कि क्या CBI की नज़र Kejriwal पर भी है। दिल्ली की Kejriwal सरकार में मंत्री आतिशी ने बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि ED और CBI जैसी केंद्रीय जांच एजेंसियां भारतीय जनता पार्टी के गुंडे की तरह बर्ताव कर रही हैं। वहीं आप नेता Saurabh Bhardwaj ने कहा है कि आज रूस की राह पर देश चल रहा है।
विपक्ष के जो नेता आज की सत्ता के लिए खतरा बनते जा रहे हैं, उन्हें पकड़कर जेल में डाला जा रहा है। साठ पैंसठ करोड़ रुपए इलेक्टोरल बॉन्ड पाने वाली आम आदमी पार्टी का नंबर दो, तीन और नंबर चार का नेता जेल में है। अब नंबर वन के नेता Arvind Kejriwal को जेल में डालने की तैयारी है। अगर पूरी लीडरशिप को जेल में डाल देंगे तो प्रधानमंत्री और बीजेपी से कौन सवाल पूछेगा। सबको जेल में डालकर चुनाव कराओ तो पुतिन की तरह भारतीय जनता पार्टी ही होगी। Saurabh Bhardwaj ने कहा कि नॉर्थ कोरिया में भी चुनाव होते हैं और किम जोंग चुनाव लड़ाकर जीता हुआ घोषित करते हैं। अपनी जीत को सर्टिफाई करने के लिए चुनाव का ढकोसला दुनिया के अंदर किया जाता है। आज भारत भी ढकोसले की राह पर चल रहा है। भाजपा के लिए चुनौती बने विपक्ष के सारे नेताओं को जेल में डाला जा रहा है। आज Arvind Kejriwal भी भाजपा सरकार से सवाल पूछते हैं और इससे भाजपा में असहजता आती है। आप नेता Saurabh Bhardwaj ने कहा कि पाकिस्तान में हाल ही में चुनाव हुए, लेकिन विपक्ष के सारे नेता जेल में थे। बांग्लादेश में भी ऐसा ही हुआ। विपक्ष के नेताओं को जेल में डालकर चुनाव लड़ा जा रहा है और फिर जनता के मैंडेट होने का दावा किया जाता है। तो देखा आपने कैसे Kejriwal की गिरफ्तारी की आशंका के बीच आपके नेता तिलमिलाए हुए हैं और भारत जैसे महान लोकतंत्र वाले देश की तुलना पाकिस्तान और बांग्लादेश से कर रहे हैं, लेकिन देश के लोग सब देख रहे हैं और आने वाले चुनाव में वो आम आदमी पार्टी को करारा जवाब जरूर देंगे। जांच एजेंसियों की कार्रवाई से आपके नेता लोकतंत्र को खतरे में बता रहे हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से आप नेताओं को जमानत क्यों नहीं मिल रही है, ये नहीं बता रहे हैं।
आम आदमी पार्टी के नेता कोर्ट के चक्कर लगा रहे हैं कि जी हमें बेल दे दीजिए। सत्ता में आने से पहले दूसरों पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाने वाली पार्टी के नेता अब खुद ही भ्रष्टाचार में सने नजर आते हैं। कोर्ट भी उनके कांड को देखकर हैरान है। ED लगातार आपके नेताओं के खिलाफ कार्रवाई कर रही है। Manish Sisodia, Sanjay Singh और सत्येंद्र जैन के बाद अब Kejriwal की बारी है, लेकिन गिरफ्तारी से बचने के लिए Kejriwal खूब तिगरम भिरा रहे हैं, लेकिन उनकी दाल नहीं गल रही है। दिल्ली के CM Arvind Kejriwal हाईकोर्ट पहुंचे थे ED के समन को चुनौती देने के लिए। Kejriwal गए थे कोर्ट छब्बे जी बनने, लेकिन कोर्ट ने Kejriwal को दुबे जी बनाकर लौटा दिया है। Kejriwal को कोर्ट ने ऐसा हरकाया है कि Kejriwal मन ही मन सोच रहे होंगे कि कहीं इस बार की होली सिसोदिया, Sanjay Singh और सत्येंद्र जैन के साथ जेल में ही न बीते। Kejriwal अब सोच रहे होंगे कि इससे अच्छा तो ED के सामने पेश ही हो जाते तो बेहतर होता। Kejriwal ने जो शराब के नाम पर कथित भ्रष्टाचार किया था, उसकी पोल अब धीरे धीरे खुलने लगी है। साथ ही Kejriwal को अब कोर्ट से भी फटकार पड़नी शुरू हो गई है। इस बार भी ऐसा ही हुआ है। दरअसल दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal ने शराब नीति मामले में ED के जरिए बार बार समन भेजे जाने को लेकर दिल्ली हाई कोर्ट में याचिका दायर की और गिरफ्तारी से राहत मांगी, लेकिन कोर्ट ने उन्हें झटका देते हुए गिरफ्तारी से राहत नहीं दी। Kejriwal की पैरवी करते हुए सीनियर एडवोकेट अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि ED के सभी समन कानूनी प्रक्रिया और प्रावधानों के अनुसार नहीं है। वहीं Kejriwal के वकील सिंघवी ने गिरफ्तारी से प्रोटेक्शन की मांग भी की।
सिंघवी ने कहा कि पॉलिटिकल पार्टी को पीएमएलए एक्ट से परिभाषित नहीं किया गया है। सिंघवी ने दिल्ली हाई कोर्ट से नोटिस जारी करने की मांग की है और कहा है कि इस मामले में ED से जवाब मांगा जाए, लेकिन कोर्ट ने Kejriwal के वकील से पूछा है कि आप ED के सामने पेश क्यों नहीं होते, आप देश के नागरिक हैं, समन सिर्फ नाम के लिए है। हाईकोर्ट ने Kejriwal से कहा कि पहले आप देश के नागरिक हैं, पेश होंगे तो पता चलेगा कि ED क्या करती है। हाईकोर्ट ने कहा कि समन Kejriwal के नाम है, ऐसे में Kejriwal को कोर्ट के सामने जाना चाहिए। इस पर Kejriwal के वकील अभिषेक मनु सिंघवी ने कहा कि आपके नेता Manish Sisodia और Sanjay Singh को ED गिरफ्तार कर चुकी है। ED Kejriwal को भी गिरफ्तार कर सकती है, वे भाग नहीं रहे हैं, लेकिन अगर उन्हें सुरक्षा मिली तो वो पेश हो जाएंगे। वहीं आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संदीप पाठक ने कहा है कि ED के किसी समन पर Kejriwal नहीं जाएंगे। संदीप पाठक ने दावा करते हुए कहा कि अगर दिल्ली के मुख्यमंत्री और पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी होती है तो सुनामी आ जाएगी और बीजेपी का पूरा गणित फेल हो जाएगा। उन्होंने कहा कि बीजेपी का मुख्य मकसद यही है कि कुछ भी करके CM Kejriwal को इस चुनाव से बाहर किया जाए, इसलिए पिछले कई महीने से इसकी प्लानिंग की जा रही है, षड्यंत्र रचे जा रहे हैं। आपका कहना है कि ED के समन बीजेपी दफ्तर के ऑर्डर पर भेजे जाते हैं, लेकिन कोर्ट से आपके नेताओं को जमानत क्यों नहीं मिल रही है, इस पर आपके नेता कुछ नहीं कहते हैं। अभिषेक मनु सिंघवी जैसे बड़े वकील भी आपके नेताओं को जमानत नहीं दिला पा रहे हैं।
दोस्तों, Rahul Gandhi जो कहते हैं कि हम देश के लोगों को न्याय देने आए हैं, हम समाज के हर वर्ग को न्याय देने वाले हैं, चाहे वो पुरुष हो या फिर महिला। लेकिन दर्शकों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि कैसे राहुल और प्रियंका गांधी वाड्रा महिलाओं के चरित्र से खेलते हैं। आज की इस खबर को सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे कि कैसे राहुल और प्रियंका अपने राजनीतिक रसूख का फायदा उठाकर अपने पार्टी की महिला कार्यकर्ता, जिसका कांग्रेस से मोह भंग हो गया है और वो भाजपा में शामिल हो गई थी, राहुल और प्रियंका के इस खेल का पर्दाफाश किया है। पूर्व कांग्रेस नेत्री और रायबरेली से विधायक अदिति सिंह, जो अब भाजपा में है। रायबरेली से बीजेपी विधायक अदिति सिंह ने कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा को लेकर बड़ा दावा किया। इसके साथ ही अदिति सिंह ने Rahul Gandhi को लेकर के भी खुलासा किया। दरअसल अदिति सिंह और बीजेपी प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने एएनआई की स्मिता प्रकाश के साथ एक पॉडकास्ट शूट किया। इस पॉडकास्ट में अदिति सिंह ने यह भी बताया कि कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में गांधी परिवार की ज्यादा अकड़ है। वहीं Rahul Gandhi को लेकर के खुलासा करते हुए अदिति सिंह ने ये बताया कि जब वो 2017 में पहली बार विधायक बनी थी तो संयोग से Rahul Gandhi से भी उनकी मुलाकात हुई थी। अदिति ने कहा कि उस दौरान Rahul Gandhi ऐसे दिख रहे थे जैसे उन्हें किसी चीज की खबर ना हो और कोई जानकारी ना हो। अदिति सिंह के मुताबिक Rahul Gandhi ने उस दौरान उनसे पूछा कि उत्तर प्रदेश में हमारे पास कितने विधायक हैं, तो अदिति ने इसका जवाब देते हुए कहा कि सात। इसके बाद Rahul Gandhi ने अपना सिर ऊपर की तरफ उठाया और जोर से हंसने लगे।
अदिति सिंह उस समय चौंक उठी थी। अदिति सिंह ने इस दौरान ये खुलासा भी किया कि अंगद सिंह से उनका तलाक हो चुका है। आपको बता दें, अंगद सिंह पंजाब के नवा शहर के विधायक थे। वो भी 2017 में पहली बार एमएलए चुने गए थे। वो तब कांग्रेस में हुआ करते थे। अदिति ने बताया कि टिकट बंटवारे के दौरान प्रियंका गांधी ने उनके तत्कालीन पति के सामने शर्त रखी थी कि वो अपनी पत्नी अदिति सिंह के चरित्र पर लांछन लगाएं, तभी उनको टिकट दिया जाएगा। अदिति का ये आरोप काफी गंभीर है। प्रियंका गांधी वाड्रा को लड़की हूं लड़ सकती हूं का नारा दे रही थी, ऊपर से ये आरोप लगना काफी चौंकाने वाला है। वहीं अदिति सिंह के मुताबिक Rahul Gandhi को भी ये पता नहीं कि 2017 में यूपी में उनके कितने विधायक हैं। आपको बता दें, अदिति सिंह का परिवार कांग्रेसी रहा है, लेकिन उन्होंने 2021 में बगावत के बाद बीजेपी का दामन थामा था। अदिति सिंह का कहना है कि उनके पूर्व पति का उनके खिलाफ अपमानजनक बयान देने के लिए कहा गया। अदिति और अंगद दोनों ही बड़े राजनीतिक घरानों से आते हैं। उनके पिता अखिलेश कुमार सिंह 24 साल तक विधायक रहे। वो लगातार 5 बार चुने गए। उनकी बेटी दूसरी बार विधायक है। वहीं अंगद सिंह के दादा दिलबाग सिंह 6 बार नवा शहर के विधायक रहे। अंगद के पिता प्रकाश सिंह और मां गरिकबाल कौर भी एक एक बार विधायक बन चुके हैं। महाराष्ट्र की सियासत में इन दिनों एमएनएस प्रमुख राज ठाकरे चर्चा में बने हुए हैं। राज ठाकरे को एनडीए में जाता देख उद्धव ठाकरे और संजय राउत के पसीने छूटने लगे हैं। उद्धव और राउत को लग रहा है कि मराठी वोट पूरी तरह से उनसे छिटक जाएगा, इसीलिए उनकी बौखलाहट साफ दिखाई दे रही है। अब महाराष्ट्र में महाविकास अघाड़ी के साथ खेल होने वाला है। दोस्तों, शिवसेना दो फाड़ हो चुकी है। राज ठाकरे पहले ही शिवसेना से अलग हो चुके थे, तो वहीं एकनाथ शिंदे भी शिवसेना से अलग हो चुके हैं, क्योंकि उद्धव तो पहले ही शिवसेना की विचारधारा से समझौता करके तुष्टिकरण की राजनीति करने वालों की गोद में जाकर बैठ गए थे, जिसकी वजह से उद्धव का वोट बैंक पूरी तरह से शिफ्ट हो चुका है और जो बचा कुचा वोट शेयर था उसको भी बीजेपी ने ठिकाने लगाने का जुगाड़ बैठा दिया है। मनसे प्रमुख राज ठाकरे के एनडीए में शामिल होने की अटकलों के बीच उद्धव ठाकरे और संजय राउत की झटपटाहट बढ़ गई है। राज ठाकरे के बीजेपी के साथ जाने की चर्चा के बीच उद्धव ठाकरे ने कहा है कि बीजेपी को एहसास हो गया है कि महाराष्ट्र में उन्हें केवल ठाकरे के नाम से ही वोट मिल सकते हैं, इसीलिए वो ठाकरे को चुराने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं उद्धव ठाकरे गुट के नेतृत्व वाली शिवसेना के बड़बोले नेता संजय राउत ने प्रधानमंत्री Narendra Modi पर विवादित बयान देते हुए औरंगजेब से उनकी तुलना कर दी। महाराष्ट्र के बुल्ढाना में एक कार्यक्रम को संबोधित करते हुए संजय राउत ने कहा कि पीएम Narendra Modi के गांव के पास ही औरंगजेब का जन्म हुआ था, इसीलिए पीएम Modi भी औरंगजेब जैसी सोच के हैं। उन्होंने कहा कि इसी सोच के तहत महाराष्ट्र पर चढ़ाई की जा रही है। संजय राउत जब प्रधानमंत्री Modi को लेकर ये टिप्पणी कर रहे थे, इस दौरान उद्धव ठाकरे भी मंच पर मौजूद थे। राउत ने कहा कि महाराष्ट्र में शिवाजी पैदा होते हैं और गुजरात में औरंगजेब का जन्म होता है। राउत ने कहा है कि Narendra Modi का जहां जन्म हुआ उसी के पास औरंगजेब पैदा हुआ था, इसीलिए औरंगजेब की मानसिकता के साथ हमारे ऊपर हमला होता है। राज ठाकरे के बीजेपी संग जाने की अटकलों के बीच संजय राउत ने ये टिप्पणी की।
माना जा रहा है कि इसी घटनाक्रम के चलते उद्धव ठाकरे गुट में खलबली मच गई है। दरअसल उद्धव के चचेरे भाई और महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना प्रमुख राज ठाकरे ने हाल ही में नई दिल्ली में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की थी। इस मुलाकात के बाद महाराष्ट्र के नांदेड़ जिले में एक सार्वजनिक सभा को संबोधित करते हुए उद्धव ने कहा कि बीजेपी अच्छे से जानती है कि महाराष्ट्र में उन्हें Narendra Modi के नाम पर वोट नहीं मिलने वाला है। महाराष्ट्र के लोग ठाकरे के नाम पर वोट करते हैं, इसी वजह से बीजेपी आला कमान ठाकरे के नाम को चुराने की कोशिश कर रही है। इससे पहले उन्होंने बाल ठाकरे की तस्वीर चुराई और एकनाथ शिंदे को अपने पक्ष में कर लिया। इससे काम भी नहीं हुआ तो वो एक अब एक और ठाकरे को चुराने की कोशिश कर रहे हैं। तो देखा आपने कैसे राज ठाकरे के अमित शाह से मुलाकात करने के बाद उद्धव गुट की छटपटाहट बढ़ गई है।
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।